दोस्तों अगर आप सीटेट अगस्त 2023 का एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक जरूर देखिएगा। इसमें आपको एग्जाम में किस तरह से omr sheet को फिल करना है, क्या-क्या जो है सावधानी बरतनी है ताकि आपसे कोई गलती ना हो जाए। बहुत से अभ्यर्थी जो है थोड़ी सी गलती करके आते हैं जिससे उनका रिजल्ट रुक जाता है, तो आपसे कोई गलती नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे सारी चीज़ें जो है मैं क्लियर बताऊँगी, बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप कर। दोस्तों नए चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सीटेट से रिलेटेड हर ऑथेंटिक अपडेट, हर क्लास आपको टाइम पर मिलती रहे। दोस्तों यहाँ पे देखिए आप लोग ये पूरा omr sheet देख पा रहे होंगे। इसी तरह की जो है omr sheet आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेगी, यानी 20 अगस्त को देखने को मिलेगी आपको, ठीक है। और ये इस तरह का आप पूरा देख पा रहे होंगे, इस तरह से दिख रहा होगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, इसको जो है सबसे पहले आपको बहुत ही ध्यान से आपको इसको फिलअप करना है। कोई भी यहाँ पे आपसे मिस्टेक नहीं होनी चाहिए दोस्तों। अगर थोड़ी सी भी आप गलती कर देंगे तो अब आपका जो है रिजल्ट रुक सकता है। काफ़ी अभ्यर्थियों का जो है थोड़ी सी गलती की वजह से रुक जाता है। यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है आपका जो रोल नंबर होगा वो इसमें फिल करना है, ठीक है। फिल करने के बाद जितना जो भी है, मान लीजिए इसमें थ्री हो, फोर हो या फिर सेवन हो, ज़ीरो हो, इस तरह से करके, तो जो थ्री है यहाँ पे थ्री में आपको जो है इसको सर्किल करना होगा। और जो गोला दिया है इसके अंदर ही आपका जो आ, इंक है, उसको पेन है जो आपको वहाँ पे आ, उसको फिल करना है, आ, उससे बाहर ना रहे। इस तरह से यहाँ पे मान लीजिए फोर है तो इसमें फोर पे करना है। तो इस तरह से जो है आपको बहुत अच्छे से ध्यान से और देख देख के दोस्तों इस पर जो है आप थोड़ा टाइम ले सकते हैं। मान लीजिए पाँच मिनट है तो उस पर आप लोग दस मिनट टाइम लीजिए, लेकिन फिल करने में जल्दबाजी मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पे यही आपका सबसे मेन है। और यहाँ पे अगर आप सारा पेपर अच्छे से करके आए हैं, यहाँ पे कोई गलती कर दी है तो आपका जो है रिजल्ट रुक जाएगा। यहाँ पे आपका जो बुकलेट नंबर है, जो आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा उसमें आपका बुकलेट नंबर दिया होगा, वो बुकलेट नंबर जो है यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद जो है ये गोला जो है फिल करना है, ठीक है। और बुकलेट कोड दिया होता है उसी पे, चाहे आपका ए बी सी डी करके देगा या फिर पी क्यू आर एस करके देगा, इस तरह से। तो उसमें जो है आपके दोनों पेपर में जो एक लैंग्वेज वाला पेपर होता है। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका अगर आपका इंग्लिश होगा तो उसी पेपर में आपको एक ही बुकलेट मिलेगी, और अगर इंग्लिश के अलावा जैसे अदर है, चाहे आपका उर्दू ले लीजिए या फिर आ, संस्कृत ले लीजिए या फिर अदर कोई भी लैंग्वेज हम ले सकते हैं, बंगाली है, कोई भी लैंग्वेज की बात कर लें तो आपको उसका जो है अलग से बुकलेट मिलेगी उस सब उस लैंग्वेज की। तो यहाँ पे दो मिलेगी, तो दोनों जो है आपको फिल करना होगा, ठीक है। जिनका इंग्लिश होगा उनका सेम रहेगा, एक ही बुकलेट में सब कुछ होगा। और जिनका जो अदर होगा जैसे उर्दू है या फिर संस्कृत है, अदर लैंग्वेज है, तो उसके लिए अलग से आपको पेपर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग सावधानी बरतिएगा। और यहाँ पे दोस्तों ये आपका जो है 150 क्वेश्चन, जैसा कि आपको आपका जो पेपर होगा वो 150 क्वेश्चन का होगा और 150 नंबर के भी होते हैं, एक क्वेश्चन एक नंबर का होता है। तो यहाँ पे आपको फिल करना है, जैसे पहला क्वेश्चन जो अभ्यर्थी फर्स्ट अटेम्प्ट दे रहे हैं, जो सेकंड थर्ड होगा उनको तो आइडिया हो जाता है।
जिन अभ्यर्थियों का फर्स्ट अटेम्प्ट है दोस्तों देखिए सेम इसी तरह आपको omr sheet मिलेगी। और पहला जो क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन में मान लीजिए इसका सी वाला जो है करेक्ट है तो इस तरह सी पे गोला करना है, ठीक है। सेकंड में मान लीजिए फर्स्ट वाला करेक्ट तो फर्स्ट पे करना है। थर्ड में मान लीजिए फोर्थ वाला है तो फोर्थ पे करना है, इस तरह से करना है। और दोस्तों देखिए मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे आपको किस तरह से, जैसे आप क्वेश्चन पेपर में जब क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं उस पर आपको पता चल रहा है, जैसे आपने सीडीपी पहले कर लिया, ठीक है, सीडीपी कर लिया है तो उसके बाद दोस्तों 30 क्वेश्चन जो है आपके हैं ये आप लोग फिल कर लीजिएगा। ऐसा नहीं है कि हम जो है 150 क्वेश्चन पूरा सॉल्व कर लेंगे, देख लेंगे, उसके बाद लास्ट में जो है omr sheet में फिल करेंगे। ये गलती मत करिएगा क्योंकि दोस्तों सारे क्वेश्चन आप लोग करके लास्ट में आपको टाइम नहीं मिलेगा और आप जो है जल्दबाजी में गलत कर जाएंगे, फिल नहीं कर पाएंगे। जैसे क्या होता है ना कि लास्ट में जब आप टाइम कम बचता है तो आपको आ, अंदर से लगेगा कि कुछ आ, कहीं गलत ना हो जाए, कहीं मिस्टेक ना हो जाए, कहीं छूट ना हो जाए, छूट ना जाए। तो इस तरह की गलती आप जो है जल्दबाजी में कर सकते हैं। और एक क्वेश्चन में अगर आप जैसे मान लीजिए एक क्वेश्चन को फिल करने में गलती कर दिए तो आपका जो है सीरियल वाइज सभी गलत होता चला जाएगा। तो यहाँ पे आपको काफ़ी ध्यान देना। अगर आप जो है सीडीपी वाला मान लीजिए सीडीपी कर लिए हैं तो सीडीपी के जितने तीस क्वेश्चन हैं आप उसको फिल कर लीजिए, ठीक है। हाँ, जो लग रहा है आपको ये डाउट में है, इसको ये मुझे नहीं आ रहा, उस पर आप सर्किल कर दीजिए, छोड़ दीजिए। लेकिन तीस तीस क्वेश्चन दोस्तों जैसे करते जाएँ आप लोग फिल करते जाइएगा। ये मेरी आपसे एक तरह से मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ क्योंकि ऐसी गलती काफ़ी अभ्यर्थी करते हैं। और जैसे ही आप सब्जेक्ट वाइज करते जाएं, लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा 91 से 91 से जो है लगभग पहला जो है सीडीपी को आपको देखने को मिलेगा, फिर मैथ है, फिर ईवीएस है, ठीक है। 90 क्वेश्चन तक हो गया। 90 के बाद जो है 91 से जब आप देखेंगे तो वहाँ लैंग्वेज वाले आ जाते हैं। तो आप हिंदी अगर लैंग्वेज फर्स्ट में हिंदी लिए हैं तो दो पेपर आपको हिंदी का दिखेगा, एक लैंग्वेज फर्स्ट का दिखेगा, एक लैंग्वेज सेकंड का दिखेगा। तो आप वहाँ पर गलती मत करिएगा, उसको ध्यान से पहले देखिएगा कि लैंग्वेज फर्स्ट है या लैंग्वेज सेकेंड है, क्योंकि उसी पेपर में दो पेपर रहेगा हिंदी का, आप वहाँ पे गलती कर जाएंगे। लैंग्वेज फर्स्ट है, आप अगर लैंग्वेज फर्स्ट में आपने हिंदी लिया है तो लैंग्वेज फर्स्ट वाला ही हिंदी करिएगा और उसका क्वेश्चन नंबर मैच कर लीजिएगा कि क्वेश्चन नंबर कितना दिया है, क्योंकि यहीं पे अभ्यर्थी जो है गलती कर जाते हैं और तीस से साठ नंबर जो है गलत फिल करके चले आते हैं। तो आप इस पर काफ़ी ध्यान दीजिएगा, जो भी हो, चाहे ये फर्स्ट वाला हो, फिर लैंग्वेज सेकेंड में आपने जो लिया है, चाहे आपका इंग्लिश हो या फिर संस्कृत हो या फिर उर्दू हो या फिर कोई भी अदर लैंग्वेज हो, उसका क्वेश्चन नंबर जो है आप लोग ध्यान से देखिएगा, उसमें भी आपको दो पेपर देखने को मिलेगा। क्योंकि बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जो वही चीज़ लैंग्वेज फर्स्ट में लेते हैं, कुछ लोग लैंग्वेज सेकंड में लेते हैं। तो आप जो भी लिए, लिए रहेंगे लैंग्वेज फर्स्ट में, लैंग्वेज सेकंड में, इस पर ध्यान दीजिएगा। क्योंकि दोस्तों अगर मान लीजिए लैंग्वेज फर्स्ट भी हिंदी है, लैंग्वेज सेकंड भी हिंदी है, तो मान लीजिए लैंग्वेज सेकंड वाला आप हिंदी करके चले आए तो आपका पूरा तीस नंबर गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग काफ़ी ध्यान से क्वेश्चन को देखिएगा कि language first, language first second लिखा है कि नहीं लिखा है, और क्वेश्चन कहाँ से स्टार्ट है, क्वेश्चन नंबर देखिएगा। उसके बाद जो है आप ये दोनों जो है फिल करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी ध्यान देना है। नीचे आपका सिग्नेचर वगैरह का ऑप्शन दिया रहता है, यहाँ पे मैं फिल वाला भी दिखा रही हूँ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये आप देख पा रहे होंगे।
इस तरह से दोस्तों आपको अच्छे से जो है सारी चीज़ें फिल करनी है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे रोल नंबर किस तरह से और ये बुकलेट नंबर आपको किस तरह से फिल करना है, कोड जो है किस तरह से फिल करना है। फिर इस तरह से जो है आप अपने पूरे जो 150 क्वेश्चन है उसको सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों जहाँ पे देखिए मैं 30-30 का बताई हूँ, आप लोग अगर एक सब्जेक्ट करते जाएँ तो उसको फिल करते हुए जाइएगा, क्योंकि अगर आप छोड़ रहे हैं कि हाँ हम 150 क्वेश्चन पूरा करने के बाद फिल करेंगे, तब दोस्तों आपको लास्ट में कुछ प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि 30 क्वेश्चन अगर कर लेंगे तो फिल कर लीजिएगा। हाँ, जिस क्वेश्चन पे डाउट लगेगा कि हाँ इसको बाद में टाइम मिलेगा तो मैं देख लूँगा, कुछ क्वेश्चन होते हैं ऐसे कन्फ्यूज़न वाले, तो आप उस पर सर्किल कर लीजिएगा और उसको छोड़ दीजिएगा, लास्ट में फिर आप देखना, फिर उसको फिल कर देना क्वेश्चन नंबर देख के। तो ये सारी चीज़ें हैं। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और बाकी जो आपके डाउट होंगे इससे रिलेटेड आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपको जो है उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही। बाकी दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि हर अभ्यर्थी तक पहुंच सके, क्योंकि इसको लेकर के काफ़ी अभ्यर्थी परेशान होते हैं, जिनका फर्स्ट अटेम्प्ट होता है, सारी चीज़ें अच्छे से समझ नहीं आती हैं। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि कोई अभ्यर्थी गलती न कर बैठे ऐसी O M R sheet fill O M R sheet को फिल करने में। क्योंकि यहाँ पे दोस्तों देखिए आप सब कुछ कर लेंगे, सब कुछ सही कर लेंगे, लेकिन अगर यहाँ पर कोई मिस्टेक हो गई ना तो फिर आपका रिजल्ट रुक जाएगा, जैसा कि मैं स्टार्टिंग में ही बता चुकी हूँ। तो यहाँ इसको जो है आप पाँच मिनट के बदले दस मिनट पंद्रह मिनट इस पर लेना, लेकिन अच्छे से इसको फिल करना, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.